हेलो फ्रेंड, आज मैं शाही मशरूम बनाऊँगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले पैन को गर्म होने दें, फिर सरसों का तेल डालें। तेल गर्म हो जाने के बाद कटे हुए प्याज डालें। इसके बाद लहसुन की कलियाँ और काजू डालें। इसके बाद कटे हुए टमाटर डालें और इसे चार मिनट तक भून लें। चार मिनट हो गए हैं, इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा करके इसे ग्राइंड कर लें। इसके बाद पैन में सरसों का तेल डालें और आधा टीस्पून जीरा, एक टुकड़ा दालचीनी, चार लौंग, एक बड़ी इलायची और ग्रेट किए हुए अदरक डालें और इसे 22 सेकंड तक भून लें। फिर कटे हुए मशरूम डालें। मैंने 400 ग्राम मशरूम लिया है और इसे फ्राई करें लगभग आठ मिनट तक। देखिए आठ मिनट हो गए हैं, हमारे मशरूम फ्राई हो चुके हैं। इसके बाद ग्राइंड किया हुआ पेस्ट डालें, इसे अच्छी तरह से मिला लें। इसके बाद एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर डालें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। इसे ढक के पाँच मिनट तक पकने छोड़ दें। पाँच मिनट हो गए हैं। देखिए इसे एक बार चला लेती हूँ। इसके बाद एक चम्मच नमक डालें। नमक आप स्वाद अनुसार डालें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें और इसे ढक के दो चार मिनट और पका लें। देखिए हमारे मशरूम बहुत अच्छी तरह से मसाले के साथ में भुन चुके हैं। इसके बाद कटे हुए हरे धनिए को डालें और दो बड़ी चम्मच क्रीम डालें। मैंने मलाई लिया है क्रीम की जगह। देखिए हमारे मशरूम बनके तैयार है। चलिए इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। इस तरह से मशरूम बनाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसे धनिए पत्ते से गार्निश कर लें। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.